नमस्कार and welcome to my channel Competition Cracker. दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में मेरे चैनल पे। और जैसे कि हमने आपको पिछली बार surds और indices जो Simplification questions आते हैं आपको वेरियस exams यानी कि IBPS, RAILWAYS, SSC और एसबीआई, तो उसके रिगार्डिंग मैंने आपको इन्फिनिटी वाली ट्रिक और काफ़ी short tricks बताई थी। आप वो वीडियो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो उसी का मैं सेकंड पार्ट लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको थोड़े से डिफ़िकल्ट questions करवाने वाला हूँ कि आप उन डिफ़िकल्ट questions को बेसिक मेथड के सॉल्व करने के बजाय शॉर्टकट मेथड या फिर ट्रिक लगा के आप दो सेकंड या मात्र तीन सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एंड तक बने रहिएगा, एंड तक देखिएगा हम आपको कैसे सिखाएंगे ये मेथड पूरा का पूरा शॉर्ट ट्रिक के साथ। आपको वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक ये नॉलेज पहुंच पाए। तो चलिए Competition Cracker ट्यूटोरियल्स स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो जैसे कि आपको ये पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, root five plus root three और root five minus root three, root five root three, root five plus root three, यानी ये जो चीज़ है ये दोनों सेम है और ये जो चीज़ है क्रॉस में ये दोनों भी सेम है और बीच में क्या है, प्लस का साइन। ठीक है, तो इस तरह ऐसे क्वेश्चंस में दो तरह के क्वेश्चंस आते हैं, या तो यहाँ प्लस का साइन होगा या फिर यहाँ पे माइनस का साइन होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन में हमारे पास प्लस का साइन है, अग, अगले क्वेश्चन में आपको मैं माइनस के साइन के साथ करवाऊंगा। तो पहले मैं इसको बेसिक मेथड से आपको करवाता हूँ और उसके बाद आपको ट्रिक बताता हूँ, ट्रिक क्या लगेगी इसमें। तो देखिए जैसे कि क्वेश्चन गिवन है root five plus root three, अगर हम इसको बेसिक मेथड से करें, बेसिक मेथड क्या कहता है हमारा कि इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए और एलसीएम ले लीजिए। ठीक है, तो बेसिक मेथड से करेंगे तो root five plus root three दोनों का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे ही root five minus root three का होल स्क्वायर और नीचे क्या आ जाएगा, a plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square, यानी पाँच का रूट फाइव का स्क्वायर और रूट थ्री का स्क्वायर, पाँच माइनस तीन दो। ठीक है, अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो a square plus b square plus two a b आ जाएगा, a square plus b square minus two a b, two a b और टू ए बी कैंसिल हो जाएगा, तो रूट फाइव का स्क्वायर पाँच, दो बार आ गया दस। ठीक है, और यहाँ पे तीन दो बार आ गया छः और नीचे क्या आ गया दो, सोलह अपॉन दो आठ। तो ये था हमारा बेसिक मेथड। अब आपको मैं शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, इसमें शॉर्ट ट्रिक क्या लगेगी, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, शॉर्ट ट्रिक क्या लगानी है।
तो शॉर्ट ट्रिक ये है कि अगर आपको ऐसे ही फॉर्म में सेम क्वेश्चन मिल जाए और बीच में प्लस का साइन आ जाए, ध्यान से सुनिए, प्लस का साइन आ जाए, तब आपको क्या करना है दोस्तों, जो नंबर है, ये जो नंबर गिवन है रूट के अंदर, ठीक है, इन दोनों को सिंपली ऐड कर देना है। फाइव प्लस थ्री, तो आपका आंसर क्या आ गया, एट। ऐसे ही अगर यहाँ पे root three plus root one हो, root three minus root one हो, root three plus root one हो, root three minus root three plus root one हो, तो अगर root three plus root one होता तो तीन और एक हम क्या कर देते, चार, तो हमारा आंसर हो जाता। हमारा जो मेन मकसद जो शॉर्ट ट्रिक का होगा वो सिर्फ साइन के ऊपर डिपेंड करेगा। यहाँ पे साइन कौन सा है, अगर प्लस का साइन है तो आपने सिंपल ऐड कर देना है। अगर प्लस का साइन है, if there is a plus sign between both of them, then you have to add both of these numbers which are in square root. तो पाँच प्लस तीन क्या हो गया, आठ। ठीक है, ऐसे ही अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अब अगले क्वेश्चन में हमारे पास क्या आ गया, माइनस का साइन आ गया। यहाँ पे सारा का सारा क्वेश्चन सेम ही है, ऊपर क्या है, सेम नंबर है, नीचे भी सेम नंबर है, ऊपर सेम नंबर है और नीचे भी सेम नंबर है, और ये दोनों सेम सेम है, क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में सेम सेम है, और ये दोनों भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में सेम सेम है। तब आपको ये ट्रिक लगानी है। तो हम मैंने पिछले क्वेश्चन में क्या बताया था कि अगर आपके पास प्लस प्लस साइन हो तो आपको क्या करना है, दोनों नंबर को सिंपली ऐड कर देना है। और अगर यहाँ पे माइनस साइन हो, if there is minus sign, minus negative sign, तो आपको क्या करना है, जो दोनों नंबर आए हैं हमारे पास पाँच और तीन, दोनों को आपने क्या कर देना है, मल्टीप्लाई, और उसको रूट के अंदर लिख लेना है। ठीक है, क्या आ गया, दोनों दोनों जो नंबर हैं उनको मल्टीप्लाई करना है, उसको स्क्वायर रूट के अंदर लिखना है और उसको फिर टू से मल्टीप्लाई कर देना है। पूरे के पूरे जो आया है हमारे पास उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है, तो आंसर क्या आ जाएगा, टू रूट फिफ्टीन। तो ये आपका सिर्फ दो या तीन सेकंड में मात्र आपको आंसर इजीली आप कर सकते हैं और आप अपना टाइम बचा सकते हैं, जो कि आप बाकी क्वेश्चंस जो लेंथी क्वेश्चंस होते हैं उसमें आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन ज़्यादातर आपको SSC CGL, SSC CPO, SSC MTS, कितने ही एसएससी के exams या RAILWAYS के exams में आपको दिखते हैं। तो ये था हमारा शॉर्ट ट्रिक। अब आपको एक और क्वेश्चन दिखाता हूँ इसी तरह का।
अब आप यहाँ पे देख रहे हैं प्लस का साइन है, ठीक है, और साथ में क्या है, स्क्वायर लग गया है पूरे के ऊपर। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें सिर्फ स्क्वायर नहीं था, सिर्फ प्लस का साइन था। यहाँ पे होल स्क्वायर भी लग गया है। अब आपको क्या करना है, जो हमारा आंसर आया था पहले वाला पाँच प्लस तीन दोनों में ऐड किया था, क्योंकि यहाँ क्या था, प्लस साइन था, ठीक है। तो प्लस साइन में क्या होता है, नंबर्स क्या हो जाते हैं, ऐड, और नेगेटिव साइन पे क्या होता है, मल्टीप्लाई करके उसके ऊपर स्क्वायर रूट डाल के उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना। अब यहाँ पे जो आपका आंसर आया है, अब यहाँ पे स्क्वायर है पूरे के ऊपर और यहाँ पे भी स्क्वायर है पूरे के ऊपर, तो जो नंबर आया है ऐड करके तो उसको भी स्क्वायर कर देना है। एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और साथ के साथ क्या करना है, माइनस टू। ये ट्रिक हर एक क्वेश्चन में लग जाएगी जिसके ऊपर ऐसा स्क्वायर होगा और जो सेम नंबर स्क्वायर रूट के अंदर होंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई हो रहे होंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर प्लस साइन होगा तो ये ट्रिक लग जाएगी, ठीक है। तो एट का square sixty four, sixty four minus two is equal to आपका दो सेकेंड, सिर्फ तीन सेकेंड या चार सेकेंड में आपको आंसर मिल जाएगा। तो आंसर क्या आ गया, सिक्सटी टू। ऐसे ही हम एक और, एक, एक और टाइप कर लेते हैं। अब यहाँ पे वन है सबके साथ, वन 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 या वन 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 वन, सब में कॉमन वन है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, यहाँ रूट थ्री प्लस वन है, रूट थ्री माइनस वन आ गया, यहाँ रूट टू प्लस वन है, यहाँ रूट टू माइनस वन आ गया। तो इसका शॉर्ट ट्रिक क्या है आपका, जो जो नंबर आपको गिवन है स्क्वायर रूट में, ठीक है, ऊपर भी सेम नंबर है, नीचे भी सेम नंबर है, ऊपर सेम नंबर है, नीचे भी सेम नंबर है, ऊपर सेम नंबर है, नीचे भी सेम नंबर है, ऊपर सेम नंबर है, नीचे भी सेम नंबर है। तो इसके लिए शॉर्ट ट्रिक क्या है आपको दोस्तों, जो जो नंबर गिवन है उन्हीं को बाहर निकाल लीजिए। तीन गिवन है यहाँ पे, प्लस यहाँ पे क्या है गिवन है टू ऐड, तो यहाँ पे क्या है फिर दोबारा तीन और यहाँ पे क्या है टू, ठीक है। ये ट्रिक कब लगेगी, जब यहाँ पे वन हो साथ में और नीचे भी वन हो, one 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 one, तो ऊपर थ्री है, टू है, थ्री है, टू है, थ्री है, टू है, थ्री है, टू है। तो जो जो नंबर गिवन है वही आप लिख लीजिए और सबको ऐड कर दीजिए। तीन प्लस तीन छः प्लस चार दस, आपका मात्र दो या तीन सेकंड में आपका आंसर आ गया। तो ये थी कुछ क्वेश्चन से सर्ड और इंडिसेस के, जिनमें आपको ये ऐसी tricks, ऐसे अगर क्वेश्चन जितने से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आप ट्रिक पे ग्रिप बना पाएंगे उतनी ही ट्रिक आपको याद रहेगी कि कैसे अप्लाई करनी है एग्ज़ाम में। होता क्या है, एग्ज़ाम में हम जाके भूल जाते हैं और बेसिक मेथड से करने लग जाते हैं। तो उसके बजाय आपको जितना ही प्रैक्टिस हो सके, जितनी प्रैक्टिस हो सके करिए, क्योंकि कहते हैं practice makes a man perfect. तो जितनी ऐसी शॉर्ट ट्रिक अप्लाई करेंगे परफेक्शन आएगी और उतना ही आप कामयाब होंगे और आप एग्ज़ाम क्लियर कर पाएंगे और आपकी गवर्नमेंट जॉब हाथों में होगी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, और ऐसी ही शॉर्ट tricks और मैथ्स ट्यूटोरियल्स या इंग्लिश ट्यूटोरियल्स के लिए हमारे चैनल Competition Cracker को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स और शेयर करें वीडियो को। Thank you and शुक्रिया।